धमाकों से एक बार फिर रूस दहल गया है। धमाके रूस के St Petersburg शहर में दो मेट्रो स्टेशनों पर हुए हैं। लोकल मीडिया के मुताबिक धमाकों में कम से कम दस लोगों की मौत हुई है, जबकि पचास से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। चश्मदीदों की माने तो धमाका इतना जोरदार था कि पूरी सुरंग दहल गई। हमले के बाद स्टेशन को खाली करा लिया गया है। आप खुद तस्वीरों में देख सकते हैं कि धमाके की वजह से कैसे ट्रेन के परखच्चे उड़ गए। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक Metro Station पर जगह-जगह खून के दाग लगे हैं। धमाकों के बाद कई मेट्रो स्टेशनों को बंद कर दिया गया है और सुरक्षा जांच बढ़ा दी गई है। धमाके उस वक्त हुए जब आमतौर पर मेट्रो स्टेशनों पर काफी भीड़ रहती है। लोकल मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक एक ट्रेन के भीतर विस्फोटक उपकरण को सेट किया गया था। खबर लिखे जाने तक दस लोगों के मारे जाने की खबर है, लेकिन धमाकों को देखकर ऐसा लग रहा है कि यह आंकड़ा बढ़ सकता है। इससे पहले दो हज़ार दस में मॉस्को के दो मेट्रो स्टेशनों पर आत्मघाती हमले में चालीस लोग मारे गए थे, जबकि सौ से ज्यादा लोग घायल हुए थे। N M F news की रिपोर्ट।